नमस्कार, The Wire में आपका स्वागत है। मैं हूं Sharat Pradhan और लखनऊ सेंट्रल में आज हम बात करेंगे चुनाव आयोग के बारे में। जी हाँ, आप सबने देखा अभी हाल ही में मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई दिल्ली में, जिसमें कि घोषणा की गई 18वीं लोकसभा के चुनाव के बारे में, जो कि 19 अप्रैल से शुरू होंगे और पहली जून को ख़त्म होंगे। 4 जून को तय हो जाएगा कि किसकी सत्ता आ रही है और कौन बन रहा है प्रधानमंत्री। ये बात, ये रूटीन प्रक्रिया है जो हर चुनाव से पहले होती है, लेकिन इस बार मुख्य चुनाव आयुक्त के, के पूरे जिस तरीके से उन, उनका बयान आया, जिस तरह उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस कंडक्ट हुई, उससे कहीं ना कहीं चुनाव आयोग की निष्पक्षता पे सवालिया निशान उठते हैं और कई निशान सवाल उठते हैं। आपने देखा उन्होंने बहुत जोर दिया और इस बात को बार-बार दोहराया कि ये लोकतंत्र का सबसे बड़ा महोत्सव है चुनाव, और उसके लिए लोकतंत्र को बनाए रखने के लिए निहायत ज़रूरी है कि लेवल प्लेइंग फील्ड हो हर एक प्लेयर के लिए। लेकिन क्या आपको लगता है कि वाकई में इस होने वाले चुनाव में सब पार्टीज के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड है, और ऐसी लेवल प्लेइंग फील्ड है जो दिख रही है चुनाव आयोग को, या जो उस प्लेइंग फील्ड में जो लेवल नहीं है, अंडुलेशन है, वो चुनाव आयोग को नहीं दिखता है। और इसमें सबसे बड़ा जो क्वेश्चन है वो इस बात का है कि Electoral Bonds, सबने देखा है किस तरीके से Electoral Bonds को की पूरी प्रक्रिया में कितना बायस रहा है, और जो अभी तक जो चीज़ें उजागर हुई हैं, जो Supreme Court के आदेश के बाद बड़ी मुश्किल से स्टेट बैंक ने डिस्क्लोज करी हैं, उनसे साफ जाहिर होता है कि सबसे बड़ा बेनिफिशियरी भारतीय जनता पार्टी रही है उन Electoral Bonds की। 6000 करोड़ के बॉन्ड्स उनको प्राप्त हुए हैं। अभी ये माना जा रहा है कि उन बॉन्ड्स की खरीद खरीद में और बॉन्ड्स के बांटने में कहीं ना कहीं सरकार का रोल रहा है, क्योंकि कई मेजर कंपनीज जिन्होंने बॉन्ड्स खरीदे उनके वहाँ ईडी या और एनफोर्समेंट एजेंसीज की रेड्स पड़ी। उसके बाद उन्होंने इंस्टेंटली उसी की कुछ दिनों बाद उन्होंने बॉन्ड्स खरीदे और वो बॉन्ड्स अब ये आने वाला समय बताएगा जब वो डिकोडिंग होगी, क्योंकि अभी तक स्टेट बैंक ने कुछ इन्फॉर्मेशन छुपा रखी है बावजूद Supreme Court के फटकार के। वो जब सामने आएगा, अभी तक लॉजिकली यही लग रहा है कि उन कंपनीज के खिलाफ जो ईडी ने कार्रवाई या एनफोर्समेंट एजेंसीज ने जो कार्रवाई करी वो बॉन्ड्स खरीदने के बाद रोक दी गई। तो जाहिर है कि बॉन्ड्स कहाँ गए होंगे। ये ठीक है कि इसमें विपक्षी पार्टीज को भी काफ़ी पैसा मिला है, टीएमसी सबसे ऊपर है 1600 करोड़, कांग्रेस है 1400 करोड़। लेकिन क्या ये मान लिया जाए कि अगर इस हमाम में सब नंगे हैं तो इसलिए सबको माफ़ी कर देना चाहिए? जो पार्टी सत्ता में होती है उसके पास तमाम साधन हैं इन चीज़ों की, ये इस तरह की उगाही करने के। और ये जो कहा जा रहा है कि ये बहुत बड़ा स्कैम है और उगाही का स्कैम है, इस चीज़ को ये ठीक बात है कि प्रूव करने में वक्त लगेगा और तब तक शायद Election संपूर्ण हो जाए और पार्टी पावर में वापस आ जाए, जिसका सपना देखा जा रहा है, जिसका सपना देखा जा रहा है। और ये सपना सबसे बड़ा है कि नरेंद्र मोदी फिर से तीसरी बार प्रधानमंत्री बन के इतिहास क्रिएट करें। उसके लिए कुछ भी कर सकते हैं, रूलिंग पार्टी कुछ भी कर सकती है, वही हो रहा है। इस मामले में ये देखते हुए कि जिस तरीके से सरकार ने इतना ऑब्वियस प्रेशर डाला से स्टेट बैंक के कि Supreme Court में उन्होंने टाल मटोल करने में कोई कसर नहीं छोड़ी कि बॉन्ड्स की डिटेल्स सबमिट करने में, जब Supreme Court की कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने फटकार लगाई तभी स्टेट बैंक ने सारा खुलासा, सारा तो नहीं कहूंगा मैं, फिर तब खुलासा करना शुरू किया। इससे साफ जाहिर होता है कि जो समय मांग रहे थे वो झूठ था, उसको ही उसका जो ग्राउंड मांग रहे थे वो बिल्कुल झूठ था, क्योंकि जब ये 24 घंटे बाद उन्होंने सबमिट कर दिए पेपर्स, पहले कह रहे थे वक्त लगेगा, आजकल के कंप्यूटर युग में, डिजिटल India के युग में उनको टाइम लग रहा था। तो ये साफ दर्शाता है कि कहीं से भी शुरुआत से ही लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है।
जो डेट्स भी बनती हैं वो सूट करने के लिए बनती हैं सरकार के हिसाब से। ये ठीक है कि हर जगह उनकी सरकार नहीं, लेकिन जहाँ जहाँ है और जिस तरीके से प्रोलॉन्ग किया जाता है Election को, उसका भी बेनिफिट सत्ताधारी पार्टी को ही मिलता है। लेकिन इससे भी ज़्यादा जो मैं लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रहा था, उसमें एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो ये कि जब ईवीएम्स पे सवाल उठे, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स पे जब सवाल उठाए गए, ये ठीक है, मैं भी मानता हूं कि उसकी हैकिंग नहीं की जा सकती, लेकिन मैनिपुलेशन होते हुए हम सबने देखा है, डिस्प्ले करे गए हैं, बताया गया है कैसे मैनिपुलेट होता है, और वीवीपैट जो कि सिर्फ 20% या 25% लगे हुए हैं, उनके ज़रिए से किस तरीके से मैनिपुलेशन होता है, ये चीज़ सामने उजागर हो चुकी है, जिसको कि मुख्य चुनाव आयुक्त ने बड़ी लाइटली डिसमिस कर दिया। जब ये सवाल पूछा गया उनसे तो उन्होंने कहा कि 30-40 पिटिशंस हो चुकी हैं डिफरेंट हाई कोर्ट्स में और Supreme Court में, और सब जगह वो पिटिशंस डिसमिस हो चुकी हैं। ये जवाब है। ये उन्होंने नहीं बताया कि जो बातें आ रही हैं वो क्या हैं, उसको भी उन्होंने ये कह के डिसमिस कर दिया कि पता नहीं क्या डिब्बा जैसा रख करके डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हैं और कुछ एक्सपर्ट्स बताए जा रहे हैं। उनको रन डाउन किया जिन लोगों ने सोशल मीडिया पे, तो मेन स्ट्रीम चैनल तो भाजपा की ही गाथा गाता है, तो जो सोशल मीडिया पे, यूट्यूब चैनल्स पे जिस तरह से दिखलाया जा रहा था कि ईवीएम्स कैसे मैनिपुलेट होती हैं, उसको मुख्य चुनाव आयुक्त ने बड़ी ऐसे डिसमिस किया जैसे कि मखौल उसका बना दिया, और ये कह करके कि कोई वो एक्सपर्ट्स थोड़ी ना है, कोई भी लेके बैठ गया और कह दिया, ये बेबुनियाद कंप्लीट, मतलब उनको उसकी कोई अहमियत ही नहीं दी। ये मान लेना अगर इसी लॉजिक पर चलें कि तो जो चुनाव आयुक्त अपॉइंट होते हैं, जैसे अभी दो हुए हाल में हुए हैं, तो क्या उनको Election का एक्सपर्ट्स मान लिया जाएगा? उससे पहले उनका कभी Election से कोई संबंध नहीं रहा हो, तब भी शायद जब कभी डीएम रहे हो तब रहा हो, वर्षों पहले। तो इस तरीके से रन डाउन करना साफ दर्शाता है किसी ना किसी प्रकार का बायस। और इससे भी ज़्यादा जो सवाल उठता है चुनाव आयोग के ऊपर, वो ये कि इन्हीं ईवीएम्स को लेकर के 26 ऑपोजिशन पार्टीज ने डिमांड करी जांच, उन्होंने उनकी कंप्लेंट की कोई तवज्जो ही नहीं दी गई है, यहां तक कि उनको अपॉइंटमेंट नहीं दिया गया किसी भी ऑपोजिशन पार्टी को चुनाव आयोग द्वारा।
अब ये आप देखेंगे कि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये सवाल उठा ही नहीं, तो शायद ये भी मुमकिन है, ये माना जा रहा है, बहुत से पत्रकारों का मानना यह है कि पहले से ही तय हो जाता है कौन से सवाल, किसके सवाल लिए जाएंगे, किसके नहीं लिए जाएंगे। क्योंकि जाहिर है बहुत सारे जर्नलिस्ट होते हैं, हर एक से सवाल को तो एंटरटेन नहीं किया जाएगा। तो जहां से भी उम्मीद थी उन्हें कि ये सवाल उठेगा, और बड़ा वाजिब सवाल था। लोकतंत्र का मतलब क्या होता है? आज़ादी से कम से कम सवाल पूछने की तो आज़ादी होनी चाहिए, लेकिन चुनाव आयोग ने ये मौका ही नहीं देने दिया और आज तक उन पॉलिटिकल पार्टीज को अपॉइंटमेंट नहीं मिला है। बताते हैं कि लगभग डेढ़ दो महीने से वो टाइम मांग रहे हैं और Election Commission के पास उनके से बात करने के लिए कोई समय नहीं। तो किसी एक पत्रकार ने जो सवाल उठाया था कि कंप्लेंट्स आती हैं तो सत्ताधारी पार्टी के खिलाफ कंप्लेंट्स को एंटरटेन नहीं किया जाता है और ऑपोजिशन के खिलाफ कंप्लेंट्स फ़ौरन अटेंड की जाती हैं, इसका भी मुख्य चुनाव आयोग ने, आयुक्त ने कोई जवाब नहीं दिया। ये क्या दर्शाता है? ये लेवल प्लेइंग फील्ड है। ये इस तरीके के बायसेस थ्रू आउट देखे जाते हैं और Election के दौरान इस तरीके के कितने ओकेजन्स आएंगे आप खुद सोच सकते हैं। अभी हाल में एक चुनाव आयुक्त ने इस्तीफा दिया, उन्होंने ये कहा कि पर्सनल रीज़न से दिया है। इसके जवाब में उन्होंने बड़ी सफाई से कह दिया कि साहब वो तो व्यक्तिगत रीजंस हैं, अब हमें पूछने का अधिकार नहीं किसी के व्यक्तिगत रीज़न क्या है। लेकिन क्या जिस तरीके का रवैया रहा है चुनाव आयोग का पास्ट में, जिस तरीके के पहले के चुनाव आयुक्त अशोक लवासा के साथ जो सलूक किया गया, क्या उसके बाद भी आप मान देंगे कि ये इन्होंने पर्सनल रीजंस की वजह से किया, इस्तीफा दिया? जाहिर है कोई ना कोई वजह होगी जो शायद डर के मारे जिसका खुलासा नहीं कर सकते वो। उसमें क्या वजह हो सकती है नहीं कह सकते, हो सकता है Electoral Bonds हो, क्योंकि Electoral Bonds जिस दिन से इंट्रोड्यूस हुए बहुत से लोगों का ये मानना था कि ये बहुत गेम को बिल्कुल अनफेयर कर देगा, ये लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं रखेगा और ये एक जरिया बन जाएगा ब्राइबरी का, इंस्टीट्यूशनलाइज्ड तरीका फॉर ब्राइबरी। और ये आज की डेट में बहुत से पॉलिटिकल एनालिस्ट और कमेंटेटर्स ने ऑलरेडी कहना शुरू कर दिया है कि ये ब्राइबरी का एक बहुत बड़ा स्कैम है। Electoral Bonds के बारे में कई पॉलिटिकल एनालिस्ट और एक्सपर्ट्स काफ़ी दिनों से ये बात कहते रहे हैं कि ये देश का सबसे बड़ा ब्राइबरी स्कैम निकलेगा। और कईयों ने ये बात बहुत पहले भी कही है, इससे पहले कि ये उजागर होती Supreme Court के आदेशों के तहत, इससे पहले भी ये बात कही गई है।
मेन स्ट्रीम मीडिया इसके बारे में बात नहीं करता है। रीजन बड़ा सिंपल है, जैसा देखा है आपने, मेन स्ट्रीम मीडिया सिर्फ his masters voice बन चुका है। और ताज्जुब की बात यह है कि अभी कुछ ही दिनों पहले एक चैनल के बहुत बड़े कॉन्क्लेव में यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह को इस बात को जस्टिफाई करने का मौका मिला बड़े ज़ोर शोर से कि Electoral Bonds जो है दरअसल ब्राइबरी को रोकने का तरीका है। उन्होंने बड़े ज़ोर शोर से कहा, हम लोग तो इसलिए लाए जिससे कि पता रहे किसने किसको फंड दिया, हमको 6000 करोड़ मिला। ये अब बोल रहे हैं जब ऑलरेडी एक्सपोज हो चुके हैं Supreme Court के आदेशों के तहत। बोलने लगे और इसका जस्टिफिकेशन नहीं दे रहे हैं। इससे पहले भी पैसा लिया जाता था, क्या नहीं लिया जाता था? और खूब पता ही नहीं लगता था कहां से आ रहा है पैसा। और ऐसा दर्शा रहे हैं जैसे कि सिर्फ दूसरी पार्टी को मिलता था, भारतीय जनता पार्टी तो दूध की धुली हुई है, तो वो तो लिया ही नहीं है उन्होंने। और क्या ये कह करके will two wrongs make the right, make it right? No. अगर उसमें गड़बड़ होती थी, यस कैश दिया जाता था, और ऐसा नहीं है कि कैश अभी भी नहीं जा रहा है, ये तो ऊपर से दिखा दिया गया, सबको मालूम है कि जो लिमिट है, फॉर इंस्टेंस लोकसभा में एक कैंडिडेट के खर्चे की लिमिट 90 लाख है, तो क्या आपको लगता है कि 90 लाख में खर्चा पूरा हो जाता है एक एमपी के Election के लिए? कतई नहीं। पाँच पाँच दस दस करोड़ रुपया खर्च करते हैं लोग, कहाँ से आता है? वो अभी भी चल रहा है सिलसिला। और ये कहना कि इससे ट्रांसपेरेंसी आ गई है, सरासर झूठ, और जो चोरी हो रही है उसके ऊपर पर्दा डालने का तरीका है, लेकिन ये किया जा रहा है। इन सब बातों से बिल्कुल क्लियरली दिखता है कि कहीं पे लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है और Election Commission हमारे आपके आंखों में धूल झोंकना चाहता है ये बता करके कि all is go fine, all is well. यही बताया गया उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में। ये चीज सामने नहीं आई कि क्यों नहीं Election Commission दूसरों को मौका देता है, उनकी बात सुननी नहीं जाती है। और घूम फिर के आपने ये भी देखा है कि जिस तरीके से चल रही है प्रक्रिया, और ये क्यों चल रही है, इसलिए वो दौर खत्म हो गया जब टी एन शेषन जैसे मुख्य चुनाव आयुक्त होते थे या जे एम लिंडो जैसे होते थे, इवन एस वाई कुरैशी के टाइम में Election Commission की साख थी। अब तो जो अपॉइंटमेंट ऑफ Election कमिश्नर्स है उस पर ऑलरेडी बहुत सवाल उठ चुके हैं। किस तरीके से चीफ जस्टिस ऑफ India को उस पैनल से ही हटा दिया गया जिसमें जो सिलेक्शन प्रोसेस का हिस्सा थे, क्यों हटाया नहीं की जरूरत पड़ी?
जाहिर है कि सरकार चाहती है कि उन्हीं के नुमाइंदे, उन्हीं के हैंड पिक्ड नुमाइंदे ही Election Commission का हिस्सा रहें। उसके बाद कहते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड है। बड़ी हास्यास्पद लगती है कि नहीं? इसमें सच से कितना दूर है और देश के हित से कितना परे है, ये आप खुद समझ सकते हैं।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।